Hello friends and welcome back to our channel Smart Traders Club. और दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, इस चैनल के माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से हम Nifty 50 और bank Nifty का डेली एनालिसिस करते हैं। ये एनालिसिस करने के लिए हम यूज करते हैं Technical Analysis का और साथ में रीड करते हैं Option Chain को। दोस्तों, ये एनालिसिस करने के साथ में ही नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में Nifty 50 और bank Nifty में जो Levels पॉसिबल होते हैं, हम उन Levels के बारे में डिस्कस करते हैं, उन्हें नोट डाउन करते हैं, ताकि नेक्स्ट डे जब भी आप Nifty 50 या bank Nifty में कोई पोजीशन बनाएं तो इन Levels को ध्यान में रखते हुए अपनी स्ट्रेटजी को डिजाइन कर सके। साथ में हम डिस्कस करते हैं हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में and logic behind that trade too. दोस्तों, हमारी कोशिश होती है कि ये वीडियो आप तक रोज रात को 9 बजे या 9 बजे के पहले पहुंच जाए। साथ में इस चैनल पर आपको Technical Analysis और ट्रेडिंग टेक्निक से रिलेटेड वीडियोस भी रेगुलरली देखने को मिलते रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ऑप्शंस के अंदर, डेरिवेटिव्स के अंदर ट्रेड करते हैं तो Option Chain को किस तरह से इफेक्टिवली रीड करना चाहिए, कौन से स्ट्राइक के ऊपर में बायर एक्टिव है या सेलर्स एक्टिव है, या कौन से स्ट्राइक पे काम करने की वजह से आपको मैक्सिमम बेनिफिट हो सकता है। इसी के साथ में टेक्निकल पैटर्न्स को किस तरह से डेरिवेटिव्स के साथ में मिक्स करके ट्रेड करें, इन सब सब्जेक्ट को कवर करते हुए वीडियोस आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स, इसी तरीके से नई नई चीज़ों को सीखते रहने के लिए और अपने आप को अपडेट रखने के लिए हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। इसी के साथ अगर आप हमारे चैनल को सपोर्ट करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हैं, उसकी मेंबरशिप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पे सिल्वर, गोल्ड एंड प्लेटिनम ये तीन मेंबरशिप हम ऑफर करते हैं। इनके सब गोल्ड आपको Nifty और bank Nifty के जो डेली के फ्यूचर्स के लेवल होते हैं हम आपके साथ में वो शेयर करते हैं। और अगर आप प्लेटिनम मेंबरशिप के लिए जाते हैं तो आपसे लाइव मार्केट के अंदर में जो मैं ट्रेड इनिशिएट करता हूँ उस ट्रेड के बारे में इंफॉर्मेशन भी शेयर करता हूँ। सो दोस्तों, शुरू करते हैं हम हमारा आज का वीडियो जो है Nifty 50, bank Nifty और हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में।
सो दोस्तों, शुरू करेंगे इंडिया विक्स के साथ में। 23.37 पे काम कर रहा है, 1.08% का गेन देखने को मिल रहा है। एंड 23.37 के हिसाब से अगर आप देखें, कैंडल हाई 24 के आसपास में एंड लो 20 के आसपास में। सेम वे हम लाइफ टाइम हाई बनाते हुए भी नजर आए Nifty और bank Nifty दोनों के ऊपर में। सो Nifty ने 28.60 पॉइंट का गेन किया हुआ है, 14,924 के आसपास की क्लोजिंग दी है। बहुत दिन बाद इतना कम पॉइंट का गेन देखने को मिल रहा होगा, नहीं तो अच्छा खासा या तो पॉइंट्स में अच्छा खासा मूवमेंट होता है, ऐसा बोल सकते हैं। या बहुत दिनों से अच्छा खासा पॉइंट गेन कर रहा था, फिर कुछ पॉइंट शेड किए, आज के दिन में माइनर 8.60 पॉइंट्स का गेन देखने को मिल रहा है। 946, 14,946 के ऊपर में Nifty future काम कर रहा है, थोड़ा सा प्रीमियम कल के मुकाबले थोड़ा सा बढ़ के आया है। बैंक Nifty 35,654 और प्रीमियम 792 के आसपास में डेफिनेटली कल के मुकाबले ये भी बढ़ के आया हुआ है। एंड फाइनेंशियल Nifty 16,724 पे एंड 16,772 पे फ्यूचर काम करते हुए नजर आ रहा है। सो आज तीनों इंडेक्स के अंदर में आपको प्रीमियम के अंदर में कल के मुकाबले ज़्यादा गेन देखने को मिला है। लाइफ टाइम हाई की बात कर लें तो Nifty ने लगभग लगभग 15,014 के आसपास का हाई लगाया है और बैंक Nifty की बात करें तो बैंक Nifty ने 36,615 के आसपास का हाई लगाया हुआ है। मॉर्निंग में गजब की ओपनिंग में बोल सकता हूँ, जबरदस्त ओपनिंग देखने को मिली, बट समहाउ ऐसा फील हो रहा था कि नहीं ये राइट नहीं है पॉइंट, राइट लेवल नहीं है बैंक Nifty का, और यहाँ से करेक्शन देखने को मिलेगा भी और करेक्शन देखने को हमें मिला भी। ऑप्शंस काफ़ी आज महंगे थे तो डेफिनेटली मैंने ऑप्शंस के अंदर में कोई भी यहाँ पे कोई भी पोजीशन नहीं बनाई। चलिए समझ लेते हैं, पॉइंट वाइज तो हमने समझ लिया है, चलिए समझ लेते हैं कि डेरिवेटिव डेटा के हिसाब से हमें हिंट दे रहे हैं, क्या इंडिकेशन देते हुए नजर आ रहे हैं। शुरुआत करेंगे लॉन्ग पोजीशन से। दो Nifty and bank Nifty continuously life time high बनाया जा रहा है, लेकिन लॉन्ग पोजीशन एफआईआई की कम होती हुई नजर आ रही है। 61.57 पे, यानी कल के मुकाबले 1.72% का फॉल देखने को मिल रहा है। बजट डे के अंदर में ही सबसे ज़्यादा यहाँ पे 74.74 था, उसके बाद से कंटिन्यूसली फॉल देखने को मिल रहा है। एंड इसमें जो सरप्राइजिंग मूवमेंट है वो ये है कि फॉल इसलिए नहीं हो रहा है कि लॉन्ग पोजीशन कम कर रहे हैं, फॉल इसलिए भी हो रहा है कि शॉर्ट पोजीशन भी बढ़ाई जा रही है। सो, जैसा मैंने कल के जैसा कल के वीडियो में बोला था कि मार्केट के अंदर में फॉल एक्सपेक्टेड है, थोड़ा बहुत फॉल आपको देखने को मिल सकता है, अभी भी चांसेस हैं कि फॉल वैसा होता हुआ मिले आपको। 61.57 के आसपास में न्यूट्रल लेके चलेंगे इसे, ये निगेटिव नहीं लेंगे, इसे न्यूट्रल लेके चलेंगे फिलहाल। कल के हिसाब से अगर आज फॉल होता तो डेफिनेटली ये निगेटिव जाता था। सो 61.57 थोड़ा सा नीचे जाते हैं, 58 पॉइंट वगैरह के आसपास में जाते हैं। देखिए लास्ट टाइम 58.82 से जंप हुआ था, तो 58 से 60 के रेंज में एक बार बाइंग देखने को मिलती है हमें। सो उस मोमेंट पे आ गए हैं हम, यानी मंडे के दिन में, मंडे या ट्यूसडे के दिन में आपको फॉल देखने को मिल सकता है बढ़िया, या तो लॉन्ग बनते हुए चालू होगा, यानी फिर से ये ऊपर जाने की तैयारी में चालू हो जाएंगे। सो मंडे का लॉन्ग पोजीशन, एफआई का लॉन्ग पोजीशन देखना ज़्यादा इंटरेस्टिंग रहेगा। डेरिवेटिव डेटा इंडेक्स फ्यूचर में कंटिन्यूसली सेल देखने को मिल रहा है। आज 460 करोड़ की सेल देखने को मिली है, हालांकि कल के मुकाबले काफ़ी कम है। लगभग लगभग आप देखें तो कल के मुकाबले 15 एंड 51 के मुकाबले आज तो 1/3 ही सेल किया हुआ है। एंड स्टॉक फ्यूचर में भी 39.11, यानी इसके अंदर में भी काफ़ी कम इंटरेस्ट दिखाया हुआ है आज के दिन में।
न्यूट्रल माने, क्यों न्यूट्रल माने? डेफिनेटली ये निगेटिव नंबर्स थे, लेकिन आज जिस हिसाब से 460 करोड़ का इंडेक्स फ्यूचर सेल हुआ है, डेफिनेटली एक न्यूट्रल व्यू लेके चलते हैं और इसे निगेटिव नहीं रखते हैं। सो निगेटिव कल था, आज मैं इसे न्यूट्रल लेके चल रहा हूँ। क्यों? क्योंकि 460 करोड़ की ही, यानी तीन डिजिट के अंदर वो भी 500 करोड़ के अंदर की ही बिकवाली की गई है। मूड माहौल शायद चेंज हो सकता है क्योंकि हम 60% के आसपास में लॉन्ग पोजीशन में हैं एंड इंडेक्स फ्यूचर के अंदर में कम नंबर आ रहे हैं सेल होने के, तो शायद से लॉन्ग बनते हुए मंडे के दिन में नजर आए, वो देखना, वही जिसके बारे में अभी थोड़ी देर पहले बात किया, इंटरेस्टिंग हो सकता है। थर्ड डेटा के बारे में बात करें कैश सेगमेंट, तो जब तक पैसे आते रहेंगे तब तक पार्टी चालू रहेगी। 1461 करोड़ रुपीस की बाइंग हुई है, उतने ही लगभग उतना ही डीआईए ने सेल किया है। 1418 करोड़ की सेलिंग देखने को मिली है, इसीलिए आपको इंडेक्स के अंदर में ज़्यादा कुछ आज पॉइंट गेन देखने को नहीं मिल रहा है। सो एफआईआई की बाइंग कंटिन्यू है, डेफिनेटली थोड़ी बजट के आसपास में बिकवाली देखने को मिली थी, लेकिन उससे ज़्यादा की खरीदारी हो चुकी है अब। सो पॉजिटिव पॉइंट है ये, यहाँ पे मैं इसे अभी भी पॉजिटिव लेके चलूंगा, ना न्यूट्रल ना निगेटिव। क्यों? क्योंकि एफआईआई अभी तक हाथ रोकते हुए नजर नहीं आ रहा है। सो पॉजिटिव है कैश सेगमेंट के अंदर में। एंड पुट कॉल रेशियो के बारे में बात करें तो पुट कॉल रेशियो न्यूट्रल आ रहा है 1.41 के आसपास में, ज़्यादा ना ही you know oversold है ना ही ओवरब्रॉट है, तो डेफिनेटली न्यूट्रल व्यू यहाँ से निकल के आ रहा है। सो ओवरऑल अगर हम डेरिवेटिव डेटा को समझने की कोशिश करें तो डेरिवेटिव डेटा या तो न्यूट्रल है या तो पॉजिटिव है। सो डेफिनेटली अभी फिलहाल के टाइम पे थोड़े पॉइंट्स गेन होने के चांसेस बनते हैं इन डेटा के हिसाब से। मंडे के दिन में अगर इंडेक्स के अंदर में बाई आ जाती है एफआई की तरफ से, अगर लॉन्ग पोजीशन बढ़ जाती है तो डेफिनेटली आपको शायद 15,200, शायद फिर से 36,500 का लेवल देखने को मिल सकता है। मंडे देखेंगे क्या हो रहा है। आज के पोजीशन के बारे में बात करें तो दोस्तों जैसा मैंने पहले बताया, आज ऑप्शन प्रीमियम थोड़ा महंगा था, इसके चलते मैंने खरीदारी नहीं की ऑप्शंस के अंदर में, बट ये जील के अंदर में एक पोजीशन बनाई हुई हमने और पोजिशनल ट्रेड है ये। डेफिनेटली ये पोजिशनल ट्रेड के अंदर में लॉस अगर हुआ तो लगभग 7000 के आसपास का लॉस हो सकता है, और प्रॉफिट अगर जिस लेवल की बात करें प्रॉफिट तक पहुंचता है तो कहीं ना कहीं 90,000 रुपीज़ के आसपास की प्रॉफिट हो सकती है। एक स्ट्रैटेजी के अंदर में बेसिकली हमने काम किया हुआ है जील के अंदर में। सो, अगर आप हमारे प्लेटिनम मेंबर हैं तो डेफिनेटली आपको ये सारे ट्रेड्स या तो आपके यूट्यूब के कम्युनिटी टैब पे मिल रहे होंगे या तो आपको व्हाट्सएप पे मिल रहे होंगे, और अगर नहीं मिल रहे हैं तो आप eight two nine one eight zero two nine two six के ऊपर पे कांटेक्ट कर सकते हो, कॉल कर सकते हो, आई I mean mean, या तो मैसेज या व्हाट्सएप कर सकते हो, ताकि मेरी टीम आपको ये ट्रेड्स आपके मोबाइल या तो यूट्यूब के कम्युनिटी टैब पे लाने में आपके लिए हेल्प कर सके। चलिए आगे बढ़ते हैं, समझने की कोशिश करते हैं कि Nifty और bank Nifty मंडे, ट्यूसडे, वेडनेसडे, थर्सडे, ये चार दिन किस तरह से परफॉर्म कर सकता है, क्या अभी भी लाइफ टाइम बनने के, हाई बनने के चांसेस हैं या कैंडल कुछ और बात कर रहा है। सो, दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Nifty के बारे में। बैंक Nifty का व्यू आपको थोड़ी ही देर में ऊपर कार्ड पे क्लिक करके देखने को मिल जाएगा। सो, Nifty के बारे में अगर बात करें सो आज के दिन में लगभग लगभग 150 पॉइंट्स के बीच में Nifty काम करता रहा। डे हाई भी बनाया शुरुआत के आधे घंटे के अंदर में ही, जो कि 15,014 के आसपास था। डे लो 14,864 के आसपास से बना, जो कि लगभग लगभग 11 ओ क्लॉक के पहले ही बन गया। उसके बाद में क्या हुआ, नैरो रेंज बोल लीजिए, रैली बोल लीजिए, लेकिन 150 पॉइंट्स के अंदर ही काम करता रहा। प्रीमियम डीके क्लियर कट देखने को मिला, जो स्टार्टिंग में प्रीमियम के जो कॉस्टली प्रीमियम थे थोड़े से कम होते हुए नजर आए। अब यहाँ पे ऊपर की तरफ से ऊपर की तरफ कहीं 15,000 के आसपास में रेजिस्टेंस मिल रहा है, वहाँ ऊपर जाते ही जैसे हम ऊपर की तरफ जा रहे हैं वहाँ से सेल देखने को मिल रहा है, और जैसे नीचे आ रहे हैं वहाँ से बाइंग देखने को मिला है। उसके चलते एक पैटर्न बनते हुए नजर आया। Now let's look at this pattern, और ये पैटर्न देखने, पैटर्न समझने की कोशिश करिए कि क्या एग्जैक्टली बन रहा है यहाँ पे। सो, थोड़ी सी क्लैरिटी मिलेगी कि क्या कर सकते हैं। ये देखिए, एक ट्रायंगल बनता हुआ नजर आ रहा है, यानी ये ट्रायंगल के आइदर साइड मूवमेंट हुआ तो एक ब्रेक डाउन, ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन देखने को मिलेगा। आज जिस तरह से माहौल बना हुआ है, जिस तरह से काम हुआ, ऊपर की तरफ में हमें 15,000 के आसपास में प्रेशर देखने को मिला हुआ है, यानी ऊपर की तरफ 15,000 रेजिस्टेंस बनेगा। एक बार इसे तोड़ के अगर 15,000 को तोड़ देते हैं तो डेफिनेटली एक ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है जो आपको 100-200 पॉइंट ऊपर ले जा सकता है। नीचे की तरफ ना 14,950 पकड़ लीजिए, या आज का लो पकड़ लेते हैं, 14,864 का आज लो बना हुआ था, जस्ट यस 14,864 का आज लो बना हुआ था। इस लो को या हाई, आज के दिन के हाई को या आज के दिन के लो को जैसे ही तोड़ते हैं आप 150 पॉइंट्स का एटलीस्ट मूवमेंट देख सकते हैं, प्लस माइनस मूवमेंट आप उसके अंदर में देख सकते हैं। अब 864 का मैं प्लस माइनस करता हूं तो इंपॉर्टेंट सपोर्ट आ जाता है मेरा नीचे की तरफ 14,700, और अगर 15,000 के ऊपर मैं कर रहा हूं तो 15,150 का टारगेट बनता हुआ नजर आया। मुझे लग रहा है मंडे या ट्यूसडे को ये दो में से एक लेवल आपको जरूर देखने को मिलेंगे। दूसरा लॉजिक आप ये भी बोल सकते हैं, यस Nifty जिस तरह से मूवमेंट दे रहा है 150-200 पॉइंट के तो मूवमेंट आराम से दे सकता है, लेकिन ये जहां पे अभी फिलहाल क्लोजिंग दिया है, और क्लोजिंग कहां पे दिया, क्लोजिंग दिया 14,924, वहां से लगभग लगभग 924 मतलब 224 पॉइंट नीचे की बात हो रही है, एंड ऊपर की तरफ लगभग 225 पॉइंट्स की बात, यानी बीच में यहां से 225 पॉइंट्स का मूवमेंट मंडे या ट्यूसडे के अंदर में देखने को Nifty के अंदर जरूर मिलेगा। दोनों में से एक लेवल मिलेंगे। क्या करें, बाय करना चाहिए, सेल करना चाहिए? मैं बोलूंगा वेट करिए इन लेवल्स के टूटने का, यहां से ज्यादा दूर नहीं है, 50-50 पॉइंट से ऊपर नीचे है। सो वेट करिए इन लेवल्स के टूटने का। एक बार ये लेवल्स टूटते हैं तो ही पोजीशन बनाइए, नहीं तो अंदर ही काम होता रहेगा, इन लेवल्स के अंदर ही काम होता रहेगा, प्रीमियम डीके होता रहेगा। और ज़्यादा चांसेस है कि मंडे के दिन में आपको ये लेवल टूटते हुए नजर आ जावे। डेली कैंडल पे चलते हैं। डे अच्छा, अगर ऐसा आपने मान के चले आपने पोजीशन बनाया तो एक स्टॉप लॉस टारगेट की तो हमने बात कर ली, लेकिन एक स्टॉप लॉस होना बहुत ज़रूरी है। पहला चीज़, आप Nifty के अंदर में वॉल्यूम तो देख नहीं सकते हैं, Nifty future के अंदर वॉल्यूम देख पाएंगे तो ये नहीं बोल सकते हम कि वॉल्यूम के थ्रू ब्रेकआउट आया तो। सो एक स्टॉप लॉस लगाना बहुत ज़रूरी बन जाता है। मान के चलिए 14,864 तोड़ता है एंड 14,864 तोड़ के नीचे की तरफ जाने की तरफ वापस ऊपर आ रहा है, 14,910 का स्टॉप लॉस लग जाना चाहिए शॉर्ट के लिए। मान के चलिए ऊपर की तरफ 15,000 तोड़ता है एंड फिफ्टीन थाउजेंड, 15,000 तोड़ के ऊपर नहीं जा रहा है, यानी आपने शॉर्ट बोला कि शॉर्ट बना लेते हैं, 15,000 तोड़ा और आपने लॉन्ग बना लिया वहां पे और नीचे की तरफ आने लगा तो 14,950 का एक स्टॉप लॉस लगा लेते हैं। ऊपर की तरफ लॉन्ग पोजीशन, नीचे की तरफ शॉर्ट पोजीशन, इसमें स्टॉप लॉस में क्लैरिटी मेरे ख्याल से आपको मिल गई होगी। आगे बढ़ते हैं, डेली कैंडल समझने की कोशिश करते हैं। डेली कैंडल में क्या हो रहा है दोस्तों। डेली कैंडल ये कल के दिन में तीन ट्रेंड लाइन हमने ड्रॉ किए थे। आज के दिन की जो क्लोजिंग हुई इस ट्रेंड लाइन के थोड़ी सी नीचे हुई है। जिस तरह का कैंडल बना हुआ है इनडिसिसिव, यानी 15,000 पे आने के बाद में अब किस तरह का मूव ले जाए वो थोड़ा सा यहाँ पे सोचने वाली बात हो रही है। नीचे की तरफ ऑलरेडी सपोर्ट हमने डिस्कस कर लिया है, अगर नीचे आता तो 14,700, 14,750 के टारगेट एक बार बनते हुए नजर आएंगे, जो कि स्ट्रॉन्ग रिवर्सल का काम कर सकता है। सो ये जो ट्रेंड लाइन है, ट्रेंड लाइन उसके थोड़ी सी नीचे ही काम करते हुए नजर आ रही है। ध्यान क्या देना है, ध्यान हमें इस ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन के ऊपर ही ध्यान रखना है मंडे के दिन में। Candle higher high higher low बना हुआ है, no doubt in that, positive माना जाता है, लेकिन जिस तरह से कैंडल है दोनों तरफ आपको जिस तरह से टेल नजर आ रहा है, ये एक ऊपर की तरफ प्रॉफिट बुकिंग और नीचे की तरफ बाइंग, यानी बायर्स और सेलर दोनों एग्रेसिवली पार्टिसिपेट कर रहे हैं, ये इंडिकेट कर रहा है। मंडे की ओपनिंग इंपॉर्टेंट होगी। अगर मंडे की ओपनिंग नीचे की तरफ होती है, 14,850 के नीचे की ओपनिंग होती है, प्रेशर बढ़ते हुए दिख सकता है। और अगर ऊपर जाना है तो डेफिनेटली आज का हाई तोड़ेंगे और, अ, स्टॉप लॉस 14,950 के आसपास में रख के लॉन्ग किया जा सकता है। Option Chain देख लेते हैं। Option Chain में क्या हो रहा है। Option Chain पहले क्लोजिंग कहाँ हुई है, 14,924, तो 14,900 हमारा एट द मनी होगा। Let's mark at the money first, 14,900, 19,207 and 19,325। ये कॉल एंड पुट के अंदर में आपको ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है, यानी बराबर का माहौल दोनों तरफ है, रस्सा कस्सी वाला माहौल देखने को मिल रहा है। अच्छा, क्वाड्रेंट 1 के अंदर में लॉन्ग बना है, क्वाड्रेंट 2 के अंदर में लॉन्ग बना है, क्वाड्रेंट 3 में राइटिंग हुई है एंड क्वाड्रेंट 4 में राइटिंग हुई जो बुल्स को सपोर्ट करती है। 38 पॉइंट हम ऊपर भी हैं। नाउ इंपॉर्टेंट ओपन इंटरेस्ट कहाँ कहाँ बना हुआ है वो देख लेते हैं। 27,332, 15,000 पे जहां से आज हमने रेजिस्टेंस फेस किया वहां पे देखने को मिल रहा है। Let's talk about another one important one and the highest open interest 15,500 पे 36,065 का है।
25,695 का ओपन इंटरेस्ट 15,200 पे देखने को मिल रहा है और I think यही तीन ओपन इंटरेस्ट जो आपके लिए इंपॉर्टेंट काम करने वाले हैं। सो, ऊपर की तरफ 15,000 अभी भी आपके लिए रेजिस्टेंस का काम करेगा। एक बार क्रॉस कर जाते हैं आप तो 15,100 छोटा मोटा प्रॉब्लम देगा, लेकिन 15,200 तक जाने के चांसेस आपके बनेंगे। सो 15,150 का टारगेट हमने चार्ट के ऊपर में लिया हुआ है। दूसरा, अगर उसे भी क्रॉस करके सस्टेन कर जाते हैं तो 15,500 आते हुए भी नजर आ सकता है। राइटिंग एक जिन्होंने बाय किया डेफिनेटली किन्होंने तो उन्हें सेल किया ही रहेगा। सो सबसे ज़्यादा एक्टिविटी कहाँ होती हुई नजर आई? सबसे ज़्यादा एक्टिविटी आपको देखने को मिल रही है 15,000 के ऊपर में। 15,500 माफ करेगा, 15,000 लॉट का यहाँ पे एडिशन होते हुए नजर आ रहा है। फ्राइडे का दिन था, सैटरडे संडे छुट्टी होती तो डेफिनेटली उस हिसाब से थोड़ी सी लॉन्ग पोजीशन पोजीशन ओटीएम में बनती हुई नजर आई है, सेलिंग भी हुई रहेगी वहाँ पे। ना अगर पुट साइड देखें तो पुट साइड के अंदर में आपको ओपन इंटरेस्ट 17,920, 14,000 का, 14,600 पे, 14,700 पे, 19,000 का ओपन इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है। एंड then उस काफ़ी नीचे जाएंगे तो आपको हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट नजर आएगा जो कि 14,000 पे है, यानी 14,000 से 15,500 ये दोनों लेवल पे हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है। दूसरा चीज़, यहाँ पे 26,000 का भी ओपन इंटरेस्ट 14,500 पे देखने को मिल रहा है। सो इंपॉर्टेंटली अगर समझें इसमें से इंपॉर्टेंट डेफिनेटली मैं इसे रफ करना चाहूँगा, 14,600 वाले को इतना इंपॉर्टेंस नहीं देंगे हम, 14,700 एंड इवन 14,800 भी मैं रफ कर रहा हूँ। सो जो टारगेट हमने चार्ट पे लिया 14,750 का टारगेट, एंड यहाँ पे दूसरा जो टारगेट हमने यहाँ पे लिया था 15,150 का, दोनों यहाँ पे Option Chain में भी जस्टिफाई होते हुए नजर आ रहे हैं। कुछ खास राइटिंग नहीं हो रही है, ये सबसे बड़ा कंसर्न होना चाहिए। जिस तरह की यहाँ पे 15,000 13,000 का एडिशन देखने को मिला, यहाँ पे राइटिंग देखने को नहीं मिल रही है। सो कहीं ना कहीं यहाँ से पुट राइटर्स गायब है, नदारद है। पुट राइटर्स के गायब होने का मतलब ये होता है कि चांसेस होता है कि मार्केट थोड़ा सा नीचे जा सके। सो रेंज बहुत ही क्लियर है फिलहाल जो मुझे समझ में आ रही है वो 14,700 से लेके 15,200 की बड़ी रेंज जो मंडे ट्यूसडे के दिन में काम करते हुए नजर आ सकती है। छोटी रेंज के बारे में बात करें तो छोटी रेंज आपको 14,850 से लेके 15,000 के बीच की है, और सबसे बड़ी रेंज की बात करें तो वो 14,500 से 15,500 की रेंज समझ में आ रही है Nifty के ऊपर में। So this is all about Nifty. अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक करेगा, दोस्तों के साथ में शेयर करेगा। At the same time thank you very much for watching this video. Hope आपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा, होप आप प्लेटिनम मेंबरशिप का भी बेनिफिट ले रहे होंगे, एंड आने वाला वीक और आने वाला एक्सपायरी आपके लिए जोरदार हो और आप खूब सारा पैसा कमाएं। Good night.